Hello everyone, welcome to online study point. दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम wartmaan me kaun kya है टॉपिक से related top 50 most important MCQ discuss करने वाले हैं। और मैं आप लोग बता दूँ, ये जो 50 क्वेश्चन हैं ये सारे ही अपडेटेड हैं और लेटेस्ट वर्जन के साथ है ये wartmaan me kaun kya है का टॉपिक, जो कि आपके आगामी किसी भी एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है, इसलिए वीडियो स्किप मत कीजिएगा। और यदि आप लोगों को इस वीडियो की पीडीएफ चाहिए तो आप हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं, जिसके लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी हुई है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हमारा पहला क्वेश्चन। हाल ही में भारत के सैंतालीसवें मुख्य न्यायाधीश कौन बने हैं? तो सैंतालीसवें मुख्य न्यायाधीश ये बने हैं शरद अरविंद बोबड़े। और इनसे पहले कौन थे? रंजन गोगोई जी। ये थे छियालीसवें क्रम के मुख्य न्यायाधीश। और रंजन गोगोई जी, इनका नाम अभी चर्चे में है क्योंकि अभी हाल ही में इन्हें राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद जी के द्वारा राज्यसभा का सदस्य मनोनीत किया गया है। तो छियालीसवें मुख्य न्यायाधीश, सैंतालीसवें मुख्य न्यायाधीश, दोनों ही आप याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय थल सेना के प्रमुख कौन बने हैं? तो ये कुछ समय पहले ही बनाए गए हैं एम एम नरवणे। ये तो है थल सेना के प्रमुख, उप प्रमुख बने हैं लेफ्टिनेंट जनरल एस के सैनी। तो दोनों ही आप याद रखेंगे। बात की जाए यदि इंडियन आर्मी की, तो इसकी स्थापना हुई थी 1 अप्रैल अठारह सौ पंचानवे में। हेडक्वार्टर स्थित है नई दिल्ली में। और सबसे इंपॉर्टेंट है कि इंडियन आर्मी का मोटो क्या है, तो ये है service before self. Next question है, हाल ही में भारतीय वायुसेना के अध्यक्ष कौन बने हैं? तो इंडियन एयरफोर्स के हेड बने हैं आर के एस भदौरिया, जबकि उप प्रमुख बने हैं एच एस अरोड़ा। तो हेड और डिप्टी हेड दोनों ही आप याद रखेंगे। बात की जाए यदि इंडियन एयरफोर्स की, तो इसकी स्थापना हुई थी 8 अक्टूबर 1932 को, और इसलिए 8 अक्टूबर को इंडियन एयरफोर्स डे के रूप में मनाया जाता है। इसका हेडक्वार्टर स्थित है नई दिल्ली में और इसका मोटो है नभ स्पर्शम, नभ स्पर्शम दीप्तम, जो कि संस्कृत में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इंडियन नेवी के हेड कौन है? तो इंडियन नेवी के हेड है एडमिरल कर्मवीर सिंह और इन्होंने स्थान लिया सुनील लांबा जी का। बात की जाए यदि इंडियन नेवी की, तो इसकी स्थापना हुई थी सितंबर 1612 में। इसका भी हेडक्वार्टर स्थित है नई दिल्ली में और इसका मोटो है सम नो वरुण। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय तट रक्षक बल के महानिदेशक कौन है? तो ये हैं के नटराजन। बात की जाए यदि आईसीजी की, यानी कि इंडियन कोस्ट गार्ड की, तो इसकी स्थापना हुई थी 18 अगस्त 1978 में। हेडक्वार्टर स्थित है नई दिल्ली में। और जो आईसीजी है इसका मोटो क्या है? तो इसका मोटो है वी प्रोटेक्ट, या इसे ही संस्कृत में कहेंगे वयम रक्षामः।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, बीएसएफ का अतिरिक्त प्रभार यानी कि एडिशनल चार्ज किसे दिया गया है? तो ये कुछ समय पहले ही दिया गया है एस एस देसवाल को, क्योंकि जो बीएसएफ के अभी तक निदेशक थे इनका नाम है वी के जौहरी। ये अपने कैडर यानी कि मध्य प्रदेश कैडर में लौट चुके हैं, इसलिए जो बीएसएफ का एडिशनल चार्ज है ये आईटीबीपी यानी कि इंडो तिब्बत बॉर्डर पुलिस के महानिदेशक एस एस देसवाल को दे दिया गया है। बात की जाए यदि बीएसएफ की यानी कि बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स, इसकी स्थापना हुई थी एक दिसंबर 1965 में, हेडक्वार्टर स्थित है नई दिल्ली में। और इसका मोटो क्या है? तो ये है ड्यूटी अनटू डेथ यानी कि जीवन पर्यंत कर्तव्य। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आईटीबीपी के महानिदेशक कौन है? तो अभी मैंने बताया है, ये है एस एस देसवाल। बात की जाए यदि आईटीबीपी की यानी कि इंडो तिब्बतन बॉर्डर पुलिस, इसकी स्थापना हुई थी 24 अक्टूबर उन्नीस सौ बासठ में, इसका भी हेडक्वार्टर स्थित है नई दिल्ली में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एसएसबी के महानिदेशक कौन बने हैं? तो ये बने हैं कुमार राजेश चंद्र। बात की जाए यदि एसएसबी की यानी कि सशस्त्र सीमा बल, इसकी स्थापना हुई थी उन्नीस में, हेडक्वार्टर स्थित है नई दिल्ली में और निदेशक तो यही बन गए हैं कुमार राजेश चंद्र। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सीआरपीएफ के नए निदेशक कौन बने हैं? तो ये कुछ समय पहले ही बनाए गए हैं आनंद प्रकाश माहेश्वरी और इन्होंने किनका स्थान लिया है? राजीव राय भटनागर का, क्योंकि जो राजीव राय भटनागर हैं ये अब बन गए हैं जम्मू कश्मीर के उपराज्यपाल जीसी मुर्मू के सलाहकार और इन्हीं के स्थान पर अब नियुक्ति हुई है एपी माहेश्वरी की यानी कि आनंद प्रकाश माहेश्वरी की। बात की जाए यदि सीआरपीएफ की यानी कि सेंट्रल रिजर्व पुलिस फोर्स, इसकी स्थापना हुई थी 27 जुलाई उन्नीस सौ उनतालीस में, इसका भी हेडक्वार्टर स्थित है नई दिल्ली में और सीआरपीएफ का मोटो है सेवा और निष्ठा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में भारत के नए कानून सचिव कौन बने हैं? तो कानून सचिव ये कुछ समय पहले ही बनाए गए हैं अनूप कुमार मेंदीरत्ता। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में आईओसी यानी कि इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन का नया चेयरमैन ये किसे बनाया गया है? तो देखिए अभी तक ये स्थान जो है संजीव सिंह के पास है, लेकिन जल्द ही इनका स्थान ले लेंगे श्रीकांत माधव वैद्य। बात की जाए यदि इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन की तो इसका मुख्यालय तो है नई दिल्ली में, लेकिन इसका रजिस्टर्ड ऑफिस है मुंबई में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में नालको के नए सीएमडी के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो ये बन गए हैं श्रीधर पात्रा और श्रीधर पात्रा ये स्थान लेंगे तपन कुमार चंद का। बात की जाए यदि नालको की यानी कि नेशनल एल्यूमिनियम कंपनी लिमिटेड, इसका हेडक्वार्टर कहाँ स्थित है? तो इसका हेडक्वार्टर स्थित है ओडिशा के भुवनेश्वर में।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, बीसीसीआई के पहले लोकपाल कौन बने हैं? तो बीसीसीआई के पहले लोकपाल बने हैं डीके जैन, जो कि पूर्व न्यायाधीश रह चुके हैं। बीसीसीआई की स्थापना हुई थी 1928 में, हेडक्वार्टर स्थित है मुंबई, महाराष्ट्र में। इसी से रिलेटेड अगला क्वेश्चन है, बीसीसीआई के उनतालीसवें अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो ये बन गए हैं सौरव गांगुली। बात की यदि सौरव गांगुली की तो इन्हें बंगाल टाइगर और दादा के नाम से भी जाना जाता है। इनकी एक फेमस किताब है जो कि एग्जाम का पार्ट बनती है, a century is not enough. और इनका क्रम आप ज़रूर याद रखेंगे, ये बने हैं उनतालीसवें क्रम के अध्यक्ष। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार यानी कि नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर ये कौन है? तो इनका कार्यकाल बढ़ाया गया है, ये है अजीत डोभाल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रीय उप सुरक्षा सलाहकार कौन है? तो देखिए अभी मैंने बताया है एनएसए जो कि है अजीत डोभाल जी, डिप्टी एनएसए पूछा जा रहा है, तो ये बनाए गए हैं दत्ता पडसलगीकर। और अनूप कुमार मेहंदीरत्ता अभी मैंने बताया था, ये है कानून सचिव। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सत्रहवीं लोकसभा के अध्यक्ष कौन है? तो ये है ओम प्रकाश बिरला जी। ये हैं सत्रहवीं लोकसभा के अध्यक्ष जो कि कोटा से लोकसभा सांसद हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्तमान में राज्यसभा अध्यक्ष कौन है? तो देखिए जो भारत के वाइस प्रेसिडेंट होते हैं ये होते हैं राज्यसभा के पदेन सभापति। तो राज्यसभा अध्यक्ष हैं एम वेंकैया नायडू जी, जबकि उपाध्यक्ष है हरिवंश नारायण सिंह। जो राज्यसभा होती है ये उच्च सदन कहलाती है, जो कि कभी भंग नहीं होती है, यानी कि ये एक स्थायी सदन है। जबकि जो लोकसभा है ये अस्थायी सदन होती है, यानी कि ये कभी भी भंग हो जाती है। और जो भारत के राष्ट्रपति हैं ये लोकसभा में कुल दो सदस्यों को मनोनीत करते हैं, जबकि राज्यसभा में बारह सदस्यों को मनोनीत किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के मुख्य चुनाव आयुक्त कौन है? तो ये भी बनाए गए हैं संजय कोठारी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्तमान में मुख्य सूचना आयुक्त कौन है? तो ये बनाए गए हैं विमल जुल्का। बात की जाए यदि सूचना आयोग की, तो देखिए इसकी स्थापना वर्ष 2005 में आरटीआई एक्ट यानी कि राइट टू इंफॉर्मेशन एक्ट के तहत की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के लेखा महानियंत्रक ये कौन है? यानी कि कंट्रोलर जनरल ऑफ अकाउंटेंट्स, तो ये हैं सोमा राय। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक कौन है? तो ये हैं राजीव महर्षि। देखिए इसमें कंफ्यूजन हो सकता है क्योंकि एक है कैग यानी कि controller and auditor general of India और एक है सीजीए यानी कि कंट्रोलर ऑफ जनरल अकाउंटेंट्स जो कि है सोमा राय। तो दोनों ही आपको याद रखने हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के महान्यायवादी यानी कि अटॉर्नी जनरल कौन है? तो ये है के के वेणुगोपाल। और मैं आप लोग बता दूँ, जो अटॉर्नी जनरल होता है ये केंद्र सरकार का मुख्य कानूनी सलाहकार होता है और यही है के के वेणुगोपाल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के सॉलिसिटर जनरल कौन है? तो ये है तुषार मेहता। अभी मैंने आप लोग बताया है जो अटॉर्नी जनरल होता है ये केंद्र सरकार का मुख्य कानूनी सलाहकार होता है, जबकि जो सॉलिसिटर जनरल होता है ये केंद्र सरकार का दूसरा मुख्य कानूनी सलाहकार होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आरबीआई के गवर्नर कौन है? तो ये हैं शक्तिकांत दास। बात की जाए यदि आरबीआई की यानी कि रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया की, इसकी स्थापना हुई थी 1 अप्रैल 1935 में, हेडक्वार्टर स्थित है मुंबई महाराष्ट्र में। और आप लोगों को ये मालूम होना चाहिए कि कुछ समय पहले ही जो आरबीआई है इसने दृष्टिबाधित लोगों के लिए मनी एप्लीकेशन लॉन्च किया है। यहाँ पर मनी की फुल फॉर्म बनती है मोबाइल एडेड नोट आइडेंटिफायर, जो कि लॉन्च किया गया आरबीआई के द्वारा। नेक्स्ट है, यूपीएससी के नए अध्यक्ष कौन है? तो ये बनाए गए हैं अरविंद सक्सेना। बात की जाए यदि यूपीएससी की यानी कि यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन, इसकी स्थापना हुई थी 1 अक्टूबर 1926 में, हेडक्वार्टर स्थित है नई दिल्ली में। नेक्स्ट है, रेलवे बोर्ड के दोबारा से अध्यक्ष कौन बने हैं? तो दोबारा से अध्यक्ष बनाए गए हैं वी के यादव। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एयर इंडिया के नए चेयरमैन कौन है? तो यह बदल दिए गए हैं राजीव बंसल जी और ये स्थान लेने जा रहे हैं अश्विनी लोहानी का। एयर इंडिया जो कि एक एयरलाइन है, इसी के नए चेयरमैन बने हैं राजीव बंसल। और कुछ समय पहले ही जो गो एयर एयरलाइन है इसके भी नए सीईओ बनाए गए हैं विनय दुबे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रसार भारती के वर्तमान अध्यक्ष कौन हैं? तो ये हैं ए सूर्य प्रकाश। बात की जाए यदि प्रसार भारती की तो देखिए ये भारत की सबसे बड़ी ब्रॉडकास्टिंग एजेंसी है। इसकी स्थापना हुई थी 23 नवंबर उन्नीस सौ संतानवे में, हेडक्वार्टर स्थित है नई दिल्ली में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के पहले लोकपाल कौन बने हैं? तो मैंने आप लोग कई बार बताया है, केंद्र में होते हैं लोकपाल और राज्यों में क्या होते हैं? लोकायुक्त। और भारत के पहले लोकपाल 2019 में ही बने हैं, इनका नाम है पिनाकी चंद घोष। जो डीके जैन है ये बने हैं बीसीसीआई के पहले लोकपाल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नीति आयोग के उपाध्यक्ष का कार्यकाल बढ़ाया गया है, इनका नाम क्या है? तो अभी हाल ही में जो उपाध्यक्ष हैं राजीव कुमार जी, इनका कार्यकाल बढ़ा दिया गया है। नीति आयोग ये योजना आयोग के स्थान पर 2015 में लाया गया था और इसके अध्यक्ष होते हैं भारत के प्रधानमंत्री यानी कि नरेंद्र मोदी जी हैं अध्यक्ष, उपाध्यक्ष है राजीव कुमार, जबकि सीईओ का नाम है अमिताभ कांत। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आईबी के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? तो ये बनाए गए हैं अरविंद कुमार। अरविंद कुमार ने स्थान लिया है राजीव जैन का। बात की जाए यदि आईबी की यानी कि इंटेलिजेंस ब्यूरो की, इसकी स्थापना हुई थी अठारह सौ सतासी में, हेडक्वार्टर स्थित है नई दिल्ली में।
नेक्स्ट है, रॉ के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? तो ये बने हैं सामंत कुमार गोयल और इन्होंने स्थान लिया है अनिल धस्माना का। बात की जाए यदि रॉ की, यानी कि रिसर्च एंड एनालिसिस विंग, इसकी स्थापना हुई थी 21 सितंबर उन्नीस सौ अड़सठ में, हेडक्वार्टर स्थित है नई दिल्ली में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में गृह सचिव कौन बनाए गए हैं? तो देखिए, गृह मंत्री तो हैं अमित शाह और गृह सचिव बनाए गए हैं अजय कुमार भल्ला। ध्यान दीजिएगा, यदि अजय कुमार भल्ला लिखा है तब तो ये हैं गृह सचिव, लेकिन केवल अजय कुमार लिखा है तब ये हमारे रक्षा सचिव यानी कि डिफेंस सेक्रेटरी। तो दोनों ही आप याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रक्षा सचिव कौन है? तो अभी मैंने बताया है अजय कुमार है रक्षा सचिव। कैबिनेट सचिव कौन है? तो कैबिनेट सचिव का प्रभार दिया गया है राजीव गौबा को। वित्त सचिव कौन है? तो देखिए, पहले ये जो प्रभार था ये था राजीव कुमार के पास, लेकिन कुछ दिन पहले मैंने आप लोग बताया था जो रेवेन्यू सेक्रेटरी थे अजय भूषण पांडे जी, ये अब बन गए हमारे नए वित्त सचिव। और वित्त मंत्री कौन है? ये हैं निर्मला सीतारमण जी, जो कि कर्नाटक से राज्यसभा सांसद हैं। और अभी हाल ही में फोर्ब्स की जो सौ सर्वाधिक सबसे शक्तिशाली महिलाओं की लिस्ट जारी की गई थी, इसमें निर्मला सीतारमण जी को चौंतीसवां स्थान मिला है, जबकि पहले स्थान पर है जर्मनी की chancellor Angela Merkel. Next question है, हाल ही में विदेश सचिव कौन बनाए गए हैं? तो ये बनाए गए हैं हर्षवर्धन श्रृंगला और इन्होंने स्थान लिया है विजय केशव गोखले का। प्रेजेंट टाइम में हमारे विदेश मंत्री कौन हैं? तो ये हैं एस जयशंकर, जो कि गुजरात से राज्यसभा सांसद हैं। और कुछ समय पहले ही विदेश मंत्रालय में नीति सलाहकार यानी कि पॉलिसी एडवाइजर के रूप में अशोक मलिक की नियुक्ति की गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, टोक्यो ओलंपिक 2020 के लिए भारत के गुडविल एम्बेसडर ये किसे बनाया गया है? तो ये बनाए गए हैं सौरव गांगुली, जो कि बीसीसीआई के उनतालीसवें क्रम के प्रेसिडेंट हैं। टोक्यो ओलंपिक इसी वर्ष होने हैं और इसी टोक्यो ओलंपिक में क्वालिफाई करने वाली पहली भारतीय एथलीट कौन बनी? तो इनका नाम मैंने बताया था विनेश फोगाट। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में गृह मंत्री के निजी सचिव के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो ये बन गए हैं साकेत कुमार। तो देखिए, गृह मंत्री हैं अमित शाह, गृह सचिव बनाए गए हैं अजय कुमार भल्ला और अब गृह मंत्री के निजी सचिव के रूप में नियुक्ति की गई है साकेत कुमार की। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पंद्रहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष कौन बने हैं? तो सबसे पहले मैं आप लोग बता दूँ, पंद्रहवा जो वित्त आयोग है इसका कार्यकाल अब बढ़ा दिया गया है और इसके जो अध्यक्ष हैं ये हैं एन के सिंह, जबकि जो अशोक कुमार है, अशोक कुमार ये हैं सातवें वेतन आयोग के अध्यक्ष और जो फोर्टीन्थ वित्त आयोग था इसके अध्यक्ष थे why we Reddy और अब पंद्रहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष है एन के सिंह।
नेक्स्ट है, पावर ग्रिड के नए चेयरमैन ये कौन बनाए गए हैं? तो ये बनाए गए हैं कांदी कुप्पा श्रीकांत। बात की जाए यदि पावर ग्रिड की तो इसकी स्थापना हुई थी तेईस अक्टूबर उन्नीस सौ नवासी में। हेडक्वार्टर स्थित है गुड़गांव, हरियाणा में। नेक्स्ट क्वेश्चन है आईएनएसए की पहली महिला चेयरमैन ये कौन बनी है? तो ये बन गई हैं चंद्रिमा शाह। बात की जाए यदि आईएनएसए की, यानी कि इंडिया नेशनल साइंस एकेडमी, इसकी स्थापना हुई थी जनवरी 1935 में, हेडक्वार्टर स्थित है नई दिल्ली में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इसरो के अध्यक्ष कौन है? तो ये हैं के शिवान। इसरो जो कि भारत की स्पेस एजेंसी है, इसकी स्थापना हुई थी 1969 में, हेडक्वार्टर स्थित है बैंगलोर, कर्नाटक में। और जो के शिवान है, इन्हें कुछ समय पहले ही तमिलनाडु गवर्नमेंट के द्वारा कलाम पुरस्कार से सम्मानित किया गया था चंद्रयान टू के सफलतापूर्वक लॉन्चिंग के लिए। नेक्स्ट है, डीआरडीओ के अध्यक्ष कौन है? तो ये हैं जी सतीश रेड्डी। डीआरडीओ यानी कि डिफेंस रिसर्च डेवलपमेंट ऑर्गेनाइजेशन, स्थापना हुई थी 1958 में, हेडक्वार्टर स्थित है नई दिल्ली में। इसका मोटो है बलस्य मूलम विज्ञानम। और जो सतीश रेड्डी हैं, इन्हें कुछ समय पहले ही मिसाइल सिस्टम अवार्ड से सम्मानित किया जा चुका है, इसलिए इनका नाम और इनसे रिलेटेड अवार्ड आप याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ट्राई के चेयरमैन कौन बनाए गए हैं? तो ये बन गए हैं राम सेवक शर्मा। बात की जाए यदि ट्राई की, यानी कि telecom regulatory authority of India, इसकी स्थापना हुई थी 20 फरवरी उन्नीस को, हेडक्वार्टर स्थित है नई दिल्ली में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एफटीआईआई के अध्यक्ष कौन है? तो ये हैं बीपी सिंह, यानी कि बृजेंद्र पाल सिंह। बात की जाए यदि एफटीआईआई की, यानी कि film and television institute of India, इसकी स्थापना हुई थी 1960 में, हेडक्वार्टर स्थित है पुणे, महाराष्ट्र में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रीय जांच एजेंसी के अध्यक्ष कौन बने हैं? तो ये बने हैं वाईसी मोदी। बात की जाए यदि एनआईए की, यानी कि नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी, इसकी स्थापना हुई थी 2009 में, हेडक्वार्टर स्थित है नई दिल्ली में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बीएआरसी के नए निदेशक कौन बने हैं? तो ये बन गए हैं अजीत कुमार मोहंती। बात की जाए यदि बीएआरसी की, यानी कि भाभा एटॉमिक रिसर्च सेंटर, इसका हेडक्वार्टर पूछा जाता है तो ये स्थित है ट्रॉम्बे, बॉम्बे में। इस वीडियो का अंतिम प्रश्न है, सीबीआई के निदेशक कौन बने हैं? तो ये बनाए गए हैं ऋषि कुमार शुक्ला। बात की जाए यदि सीबीआई की, यानी कि सेंट्रल ब्यूरो ऑफ इन्वेस्टिगेशन, इसकी स्थापना हुई थी 1941 में, हेडक्वार्टर स्थित है नई दिल्ली में और इसी के नए निदेशक बने हैं ऋषि कुमार शुक्ला। तो दोस्तों ये थे वर्तमान में कौन क्या है टॉपिक से related top 50 most important MCQ. I hope ये वीडियो आप लोग पसंद आया है। पसंद आया तो अपने स्टडी रिलेटेड ग्रुप में प्लीज़ शेयर जरूर करिएगा और ऑनलाइन स्टडी पॉइंट को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो आज के लिए इतना ही। Thank you so much.